नमस्कार दोस्तों आज के हमारे इस वीडियो में हम आपके लिए पित्र पक्ष की एक बहुत सुन्दर कहानी लेकर आए हैं एक समय की बात है दो भाई बेहन थे दोनों का विवा हो चुका था और दोनों के दो दो बेटे थे बेहन विद्वा हो चुकी थी और अपने भाई के घर में रहती थी इस बात से उसकी भावी बहुत नारास रहती थी ऐसे ही पित्र पक्ष आया तो वह बोला मैं पित्रों के तरपन और पिंडदान के लिए गंगा जी जा रहा हूं ऐसा कहकर वो गंगा जी के लिए चला गया भाई के जाते ही भावी ने बाहर खेत में ननद और उसके बच्चों के लिए जोपडी डलवा दी अपने बच्चों के साथ वो जोपडी में रहने लगी सुभर शाम भाई के घर जाकर घर का सारा काम कर आती थी बदले में भावी बचा कुचा उसे खाने को दे देती थी जब भी वो भावी के घर से आती तो आटा चानने वाला कपड़ा अपने साथ ले आती थी घर आकर उस आटे में सने कपड़े को पानी में घोल कर चूले पर चड़ा कर पका कर बच्चों को देती और कहती खीर है खा लो ऐसे ही समय बीतने लगा एक बार भाबी ने उसे वो कपड़ा ले जाते देख लिया तो बोली बाई जी आटा चानने का कपड़ा कहां ले जा रही हो इसे यहीं छोड़ कर जाया करो उसने वैसे ही किया उस दिन भाबी ने उसे बचा कुचा भोजन भी नहीं दिया और बोली कल आपकी मा का श्राद है बिना बुलाए तो आना मत हाँ आंगन में लगा ये पीपल का पेड अगर अपनी जगह से हिले तो आ जाना ये सुनकर वो बहुत दुखी हुई और रोती रोती अपने घर चली गई घर पहुची तो बच्चे बोले मा भूक लगी है कुछ खाने को दो वह बच्चों को बोली बेटा आज हम सब का उपवास है भूके ही सो जाओ अगले दिन बच्चे बोले मा मामी ने कहा था कि आज नानी का श्राद है तो चलो वह चलते हैं तो वह बोली बेटा मामी ने कहा था कि आंगन का पीपल का पेड अगर अपनी जगह से हिले तो आ जाना तुम बताओ कभी पेड हिलता है पत्ते हिलते हैं तहनिया हिलती हैं कभी पेड को हिलते देखा है उसने बच्चों को समझाया कि बिना बुलाए नहीं जाना चाहिए शाम हुई तो उसके भतीजे आये और बोले बुआ माने भोजन भेजा है उसने देखा तो भोजन के नाम पर दो सूखी रोटियों के उपर थोड़े से चावल रखे थे यह देख कर उसे बहुत क्रोध आया और अपने बच्चों से बोली इसे जोपडी के उपर फेग दो और वो भूके ही अपने बच्चों को लेकर सो गई सारी रात गंगा मा को याद करती रही और बोली हे मा गंगा मेरे भाई की रक्षा करना वो हमारी रक्षा करेगा अगले दिन भाबी आई और बोली बाई जी कल तुम्हारे पिता का श्राद है बिना बुलाए आना मत लेकिन आंगन का पीपल का पेड़ हिले तो आ जाना अगले दिन भी वो भाबी के घर बोजन के लिए नहीं गई शाम को फिर उसके भतीजे आए और दो सूखी रोटियां चावल के साथ दे गए उसने फिर वह रोटी और चावल जोपडी के उपर फिकवा दिये और भूकी ही बच्चों को लेकर सो गई और सारी रात रोती रही मागंगा से प्रात्ना करती रही इसी तरह पित्र पक्ष के सोलह दिन बीद गए और उसका भाई बापस आया तो उसने देखा उसके घर के आंगन में कीचड ही कीचड भरा है वो अपनी पत्नी से पूछने लगा ये कैसा कीचड है मेरी बहन और भाणजे कहा है तो उसकी पत्नी बोली श्रात के पूरे सोलह दिनों तक मैंने तुम्हारी बहन और भाणजों के पैर कच्चे दूद से धोए है इसलिए यहां कीचड हो रहा है तुम्हारे पीचे से मैंने उनकी खूब सेवा करी खीर पूरी खिलाई फिर भी वो मुझसे नाराज होकर खेत में जोपड़ी डाल कर रह रही हैं भाई खेत पर पहुँचा तो वह देखता है कि वहां कोई जोपड़ी नहीं थी वहां एक आलिशान महल बना हुआ था जिसके आंगन में उसके भतीजे खेल रहे थे उसने जाकर अपनी बेहन से कहा बेहन ये सब क्या है तब उसने अपने भाई को सारी बात बताई और बोली भाई जो तेरे आंगन में कीचड़ है वो कच्चे दूद से नहीं बलकि भाबी के व्यवहार से जो मैं दिन रात रोती थी उन आसूओं का कीचड़ है माता पिता के श्राद पर भाबी ने कहा पीपल का पेड़ हिले तो आ जाना बिना बुलाए मत आना पीपल का पेड़ हिला नहीं तो हम गए नहीं और शाम को उन्होंने दो रोटी और चावल भिजवाए जिसे गुसे में मैंने जोपड़ी के उपर फेक दिया माता पिता के आशिरवाद तेरे साथ और गंगा मैया के क्रपा से ये सूखी रोटियां सोने में और चावल हीरे मोतियों में बदल गए जिसके प्रभाव से ये सब हुआ है भाई ने अपनी बेहन से अपनी पतनी की गलती की माफी मांगी और घर चलने को कहा तब बेहन बोली भाई गंगा मैया ने तेरी रक्षा करी तू हमारी रक्षा करेगा लेकिन अब हम यहीं रहेंगे ये सुनकर भाई ने अपनी माता पिता को याद किया और बोला मेरे पित्रों जैसे मेरी बेहन और भांजों की रक्षा करी उनके दुख काटे वैसे सब के काटना सब की रक्षा करना कहानी को कहने वाले सुनने वाले और हूकार भरने वाले सब पर कृपा करना